नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। बात करेंगे आज लखनऊ में पासपोर्ट विवाद को लेके। पासपोर्ट एक दंपत्ति जो मुस्लिम दंपत्ति थी, इंटरकास्ट मैरिज था, हिंदू-मुस्लिम कपल थे, हिंदू मुस्लिम की शादी हुई थी। उसके बाद उनको पासपोर्ट बनवाने में जिस तरह की समस्याएं सामने आई, उसके बाद ये पूरा मामला तूल पकड़ता है और पासपोर्ट ऑफिसर का तबादला कर दिया जाता है। आनन फानन में पासपोर्ट भी दे दिया गया और तबादला भी कर दिया गया, लेकिन इसके बाद भी कई परतें अभी इस पूरी घटना की खुलनी बाकी थी। परतें खुली और जांच शुरू हुई। बात करेंगे सबसे पहले कि ये पूरा माजरा क्या है। तो माजरा ये है कि tanvi seth, ये नाम आजकल मीडिया और सोशल मीडिया में काफ़ी पॉपुलर हो गया है tanvi seth का, क्योंकि tanvi seth ने सुषमा स्वराज को ट्वीट करके कहा था कि उन्होंने किसी मुस्लिम से शादी की है जिसकी वजह से उनका पासपोर्ट नहीं बन रहा है, पासपोर्ट ऑफिसर ने उनके साथ बदतमीजी की है। पूरा मामला तूल पकड़ता है, मीडिया भी इस पे एक्टिव होती है, कवरेज होती है और उसके बाद विदेश मंत्रालय भी तुरंत एक्शन लेते हुए पासपोर्ट ऑफिस में इस चीज़ की पूरी इंक्वायरी कर, कर किए बगैर ही जो पासपोर्ट ऑफिसर थे उनका तबादला लखनऊ से गोरखपुर कर देती है। लेकिन जब ऑफिसर विकास मिश्रा ने अपनी दलीलें दी तो उन्होंने बताया कि tanvi seth ने तथ्यों को छुपाने की कोशिश की थी। तथ्य उन, उन वो नोएडा में रहती थी, उन्होंने सिर्फ लखनऊ का ही एड्रेस दिया था, जबकि पासपोर्ट फॉर्म पे रेजिडेंशियल और करस्पॉन्डेंस दोनों एड्रेस मांगे जाते हैं, तो उन्होंने अपना एड्रेस तो छुपाया, साथ में जो उनके निकाह नामे पे उनका नाम था सादिया अनस, उन्होंने पासपोर्ट में वो भी नहीं दिया था, पासपोर्ट का जो फॉर्म था उसमें वो भी नहीं भरा था। उनका कहना है कि हमारे पास एक कॉलम आता है जिसमें आता है कि क्या आपने अपना नाम कभी बदला है, तो आप उस पर अगर येस क्लिक करते हैं तो आपका पुराना नाम आपसे पूछा जाता है, जो कि tanvi seth ने नहीं बताया था। बस इसी बात को लेके उन्होंने इंक्वायरी की थी और उनका कहना था कि अगर आपको इस नाम से पासपोर्ट चाहिए तो आप एक एफिडेविट फाइल करिए, जिसके बाद आपको पासपोर्ट दिया जाएगा। पासपोर्ट ऑफिस ने कहा कि अब tanvi seth के पते की भी जांच की जाएगी, पते में अगर कोई भी गड़बड़ी आती है तो उनका पासपोर्ट दोबारा से जब्त कर लिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने तथ्यों को छुपाने की कोशिश की है। जैसे ही इस खबर पे आगे की अपडेट आती है हम आपको ये फेसबुक और यूट्यूब के जरिए पहुंचाते रहेंगे। और हमारा ये वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।